तो नमस्कार आज मेरा विचिट विर्शिंगपूर पाली का है और मैं आगे हूँ विर्शिंगपूर पाली और विर्शिंगपूर पाली में मा विरासनी देवी का मंदिर है और उस मंदिर में आकर उस मंदिर के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो ये है विराशनी देवी मंदिर और आपके सामने जो मंदिर दिख रहा है तो चलिए दोस्तो इस मंदिर के बारे में भी आपको मैं बताता हूँ विराशनी मंदिर में आज सक्ति स्वरूपा विराशनी माता की दस्मे सदी की कल्चुरी काली suppressed काले पथर से निर्मित भब्यमूर्ती विराजमान है यह पूरे भारत में माता काली की उन गिनी चुनी प्रित्माव में से एक है जिसमें माता की जीवा यानि जीव बाहर नहीं है मंदिर के गर्भ ग्रह में माता के पास ही भगवान हरिहर व Hirajman है जो आधे भगवान सिव और आधे भगवान विश्णु की रूप में है मंदिर के ग्रह गर्व ग्रह के चारो तरब अन देवी देवताओं की मूर्ति इस्थापित है मंदिर पड़सर में राधा कृष्ण, मरही माता, भगवान जगननात और सनी देव के छोटे-छोटे मंदिर भी इस्तित हैं मंदिर सभेज संग्बरमर से निर्मित है माता की अलोगिक सक्तियों के कारण लोगों की मनो कामना हमेशा पूरी होती है और यहां साल भर लोगों की भीड रहती है मानेता नुसार पिरासनी माता ने सैकडो वर्शपूर पाली निवासी धोकल नामक बेक्ती को सपना दिया कि उनकी मूरती एक खेत में है जिसे लाकर नगर में इस्ताफित करो धोकल नामक वेक्ति ने मूर्ती लाकर एक छोटी सी मढिया बनाकर माता को बिर्जमान कराया बाद में नगर के राजा बिर सिंग ने एक मंदिर का निर्मान कराकर माता की स्थापना की बिर्सिंग पूर पाली बिरास्नी माता के प्राचीन मंदीर का पुरन निर्माण का प्रारम जगत गुरु संक्राचार द्वार का सार्दा पीठ धीस्वर स्वामी स्री सुरुपन अंसरस्वती जी के पावन करकमलो द्वारा माग सीर्स कृष्ण बक्ष गुरुवार विक्र सम्मद दो हजार चियालिस दिनांग तेश नमबर 1989 को किया गया और विर्शिंगपूर कालरी S.E.C.L. सभी दानदाताओं के सहयोग से लगवाख 27 लाख रुपए में माता के संग मरमर के भब मंदिर निर्माड हुआ मंदिर का वस्तुचित्र वस्तुकार्श्री बिनाय खरिदास N.B.C.C. नई दिल्ली द्वारा निसुल्क प्रदान किया गया विराशनी माता देवी मंदिर का जिर्मडो धार का समापन कारिकरम पुना प्राण प्रतिष्ठा कलस सिखर प्रतिष्ठा कुरुवार बैसाक सुक्र सप्तमी संबत दो हजार चप्पन वीशब प्रलोने सुनि नानिवे जगत गुरु संकरचार पुरी पीठा धिस्वर चला नंद सरस्वती जी के सुभासिस से संपन हुआ माता विराशनी देवी के मंदिर परिसर में दो मुख प्रुवेश द्वार हैं और एक द्वार पीछे के तरफ है मंदिर पूरी तरह संग्वरमर से निर्मित है मंदिर के गर्भ ग्रह में माता विराशनी विराजमान है मंदिर के गर्व ग्रह के चारो तरफ अन्य देवी देवताओं के छोटे-छोटे मंदिर भी है मंदिर के बाजू में मुंडन इस्थल है मुंडन इस्थल के सामने जोती कलस इस्थल है जो एक विसाल तल घर रूपी हाल है जिसमें नवरात्र में लोगों द्वारा हजारो घी के तेल के जोती कलसों की स्थपना की जाती है मंदिर बरिसर में ही मंदिर की समीती कार्याले छोटी धरम साला और भंडारे इस्थल है विर्सिंगपूर पाली विरासनी माता के मंदिर में वर्स में दो बार सरदे और चैतर में नवरात्र पूजा बड़े ही धुमधाम से मनाई जाती हैं जिसमें ना केवल आस पास के लोग अपित्यू देश भी देश से लोग अपनी मनोकामनाय मांगने के लिए आते हैं और मनोकामनाय पूरी होने पर विविन प्रकार के धार्मी कनुष्ठान भी करते हैं नवरात्र के पहले दिन कलस इस्थापना की जाती है यहां हजारों के संख्या में घी, तेल और जवारे के कलस इस्थापित किये जाते है जोती कलस हे तू एक विसाल हाल की बिवस्था है जवारे हे तू दो मंजलब बिवस्था की जाती है स्रतालों द्वारा मनोकामना कलस इस्थापित करने हे तू मंदीर प्रबंध संचाले समिती द्वारा बहुत अच्छी बिवस्था की जाती है इसमें कोई भी वेक्ति निश्ची तराशी जमा करके घी जवारे कलस, तेल जवारे कलस, मनुकामना कलस, आजीवन तेल जवारे कलस से थाबित कर सकते हैं पूरे नौरात्र में मंदिर परसर में बच्चों के मुंडन कर्ण छेदन की विवस्था की जाती है साथ ही मंदिर समिती और अन लोगों द्वारा भंडारे भी कराए जाते हैं और पूरे नौ दिन माता की सरंगार भोग पूजा अर्चना बड़े ही सरद्धा भक्ति से की जाती है माता विरासनी के दर्वार में सोने चांदी की जिवराज सही तलाखों का चड़ावा चड़ाया जाता है विरासनी माता के जवारे विसरजन बहुत ही प्रसिद्ध है जिसमें हजारों के संख्या में महिला भुरुज जवारे विसरजन में समलित होते हैं और मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह विर्सिंग पूर पाली माता के दरबार पर पहुंचा जा सकता है तो विर्सिंग पूर पाली बिलासपूर कटनी ट्रेन रूट परिस्तित है पिलास्पूर पाली से स्वारी बिर्सिंग पूर पाली इस्टेसन से विराष्ने माता की मंदिर की दूरी एक बटे दो यानी आध़ किलो मीटर है केवल और सड़क मार्ग पिरस्म गुरपाली की सड़क मार्ग से जिला मुख्यालbung मरिय से दूरी 40 km है, सहईडोल से दूरी 38 km है, नारोजावास 9 km है और डिन डावरी से 87 km, जबलपूर से 500 km, अमरकंटक और बान्धाउगण से दूरी 70 km है और 144 km है वायू मार्ग में निकटतम एरपोर्ट जवलपूर है लेट सुगलो में